नमस्कार दर्शकों, आज का हमारा विषय है कि अगर आप सपने में काली भैंस देखते हैं तो ये सपना आपके लिए अच्छा है या बुरा है। इस सपने को देखने के बाद आपके जीवन में क्या परिवर्तन होगा, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए। परंतु उससे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। दर्शकों, सपने में अगर आप काली भैंस देखते हैं तो ये सपना आपके लिए बहुत ज़्यादा बुरा होने वाला है। ये सपना आपके लिए अच्छा संकेत लेकर नहीं आया है। आप जानते होंगे कि भैंस को यमराज का वाहन माना जाता है और यमराज का सपना देखना अच्छा कहीं से भी नहीं होगा। तो सपने में अगर आप काली भैंस देखते हैं तो आपको आने वाले दिनों में परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। हो सकता है आपको चोट चपेट लग जाए, आप दुर्घटना के शिकार हो जाएं, आपके साथ में कोई ऐसी अनहोनी हो जाए जो कि आपको अस्थिर कर दे, आपके मानसिक शांति को भंग कर दे। तो इस सपने के बाद आप हर मामले में सावधान रहिएगा, अन्यथा परेशानी का सामना आपको करना पड़ेगा। इस सपने के बाद अगर आप कोई भी महत्वपूर्ण काम करने वाले हैं तो उस काम को करने में आपको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको धैर्य के साथ में किसी भी काम में हाथ बटाना चाहिए, क्योंकि जल्दबाजी में अगर आप कोई भी काम करने का प्रयास करते हैं तो आपको आने वाले दिनों में परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा और वो परेशानी आपको मानसिक रूप से अशांत कर देगा। दर्शकों, इस सपने से पहले आप में से जो भी लोग बीमार थे, जिन लोगों का स्वास्थ्य खराब हो गया था, तो इस सपने के बाद आपको अपने सेहत के मामलों में बहुत ध्यान देना होगा, क्योंकि हो सकता है आपका स्वास्थ्य बिगड़ जाए, सेहत के मामलों में आपको परेशानी का सामना करना पड़े। तो आपको अपने रहन सहन, अपने खान पान के प्रति बहुत ज़्यादा सावधान होना होगा। इस सपने के बाद आपको आर्थिक मामलों में भी ध्यान देना होगा। सपने के बाद अगर किसी भी व्यक्ति के साथ में आप पैसों का लेन देन करते हैं, पैसों का आदान प्रदान करते हैं, तो लेन देन करने में भी आपको जल्दबाजी नहीं करना है, क्योंकि जल्दबाजी में अगर आप पैसों का लेन देन कर जाते हैं तो फिर आप आर्थिक रूप से कमज़ोर हो जाएंगे और पैसों के मामलों में आपको परेशानी का सामना करना होगा। तो धन संपत्ति के मामलों में आप कोई भी जल्दबाजी ना करें। मित्रों, आप में से जो भी लोग नशा पान करते हों, धूम्रपान करते हों, शराब का सेवन करते हों या फिर नशा कोई भी करते हों, तो इस सपने के बाद आपको नशा को हर हाल में त्यागना होगा, क्योंकि अगर आप नहीं त्यागते हैं तो परेशानी आपके लिए आ सकती है और उस समस्या में आप उलझ जाएंगे। तो इस पॉइंट पर ध्यान दीजिएगा। आप में से जो भी लोग विद्यार्थी हैं, पढ़ाई करते हैं, तो पढ़ाई के क्षेत्र में हो सकता है इस सपने के बाद आपका मन नहीं लगे, शिक्षा के क्षेत्र में आपकी एकाग्रता भंग हो सकती है। पढ़ाई लिखाई के प्रति जो आपका उद्देश्य होगा, जो आपका लक्ष्य होगा, तो लक्ष्य से आप भटक सकते हैं। तो इस पॉइंट पर ध्यान देना है, अन्यथा पढ़ाई में आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है।
मित्रों, उम्मीद करता हूँ सारी बातें स्पष्ट हो चुकी होगी। अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। श्री राधे।